वेलकम तो रेट टेग चैनल अन्यू वे तो लार्न तोड़ेश टॉपिक इस एक्सरेज एंड इट्स प्रॉपर्टीज तो लेट्स बिगेन एक्सरेज एक्सरेज को डिस्कावर किया था डबलू सी रोंजन ने आठ नौवंबर 1895 को जो एक फिजिज जर्मन फिजिसिस्ट थे जो वोल्टेज डिस्चार्ज फिनोमेना को स्टडी करते हुए एक्सरेज का डिस्कावर किया था यह मैंने पहले भी वीडियो में एक्स्प्लेंड किया हुआ है यह आप वैल एक्स्प्लेंड देख सकते हैं बायोग्राफिय ओफसर डबलू सी रोंजन में अब जो इस करेक्टर स्टिक्स है क्या प्रोपर्टीज है यह रोंजन को नहीं पता था रोंजन क्या ओविसली किसी को नहीं पता था इसलिए जैसे मैथमेटिकल में मैट्स में एजल लेट करते हैं कि सपोस्ट टू भी एक्स ऐसे ही सेम ऐसे ही उस पे कि उनको पता नहीं तक क्या नाम दिया अब इसकी प्रोपर्टीज के बारे में बात करते हैं एक्स रेज और अर एलक्रोंगनेटिक रेज होती है और जो वेव की तरह बीएव करती है एज आई मैंशन डी वेव वीडियो और एज वेल एज पार्टिकल नेचर जो पार्टिकल नेचर है वो एक तरह से फो प्रोपर्टी दूसरी हो गई दे पोजेस ग्रेटर पैनिट्रेटिंग पावर इसमें पैनिट्रेटिंग पावर बहुत जादा होती है इसलिए आज की डेट में हम एक्सरेज फोर्म कर सकते हैं बस यह लेड से पैनिट्रेट नहीं होता है बाकी मोस्टली अब्जेक्ट्स को पैनिट्रेट कर देता है और पार जिसको बोलते हैं फिर आता है इलेक्ट्रो मेंगनेटिक वेव है यह पर इसमें एक भी इलेक्ट्रिकल चार्ज नहीं है यह एक तरह से न्यूट्रल होती है ठीक है फोर्थ आता है दे कैन कोस आयोनिजेशन ओफ गैसिस इंडिर्क्ली आयोनिजेशन क्या है मीन्स एक तरह सी वेकैंसी क्रेट कर सकता है किसी भी एटम में यह इसकी एक तरह से प्रोपर्टी है कि किसी भी एटम में कोई और्बिट में घूमरा है इलेक्ट्रो उसको रिमूवल कर सकता है रिप्लेस्मेंट कर सकता है जिससे की आयोनिजेशन क्र हो जाता है देर वेवलेंथ रेंजिस फ्रॉम 0.1 से 0.5 एंग स्ट्रॉम एविंग एनर्जी लेवल ओफ 25 किलो एलेक्ट्रोन वॉल्ट से लेके 125 किल एलेक्ट्रोन वॉल्ट तक इसकी होती है एनर्जी लेवल और यह स्पीड ऑफ लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर सकते हैं स्पीड ऑफ लाइट जो क्यों होते है थ्री इंटू टैन दी पाउर एट बीटर पर सेकेंड और यह स्टेट लाइन में ट्रेवल करते हैं एक्स रेज जैसे की लाइट रेज भी करते हैं और इनको एक्स रेज को फोकुस नहीं किया जा सकता किसी भी लैंस से क्योंकि एक चोटे पार्टिकल और वीक पार्टिकल है जिससे इसको लेंग से फोकुस्ट नहीं किया जा सकता और जो एक्सरेज होती है वो जब किसी मैटर में से पास होती है तो कुछ हीट भी क्रियेट करती है यह इसकी प्रोपर्टीज है और नाइन्थ है दे कोस्ट फ्लोरेंसेंस इसकोवर किया था उस वक्त में भी फ्लोरेंस हुआ था जिस वजह से एक्सरेज की डिसकोवरी हुई यह भी इसकी एक प्रोपर्टी है फिर आता है दे कोस्ट फोटोग्राफिक एफेक्ट ओन सिल्वर हैलाइड क्रिस्टल सिल्वर हैलाइड क्रिस्टल पे फोटोग्राफ emission हुई थी वह इसका हो गया एक तरह से photographic effect फिर आता है डे ऐंक कोज chemical yellow by logical changes जो photographic effect है वह हमारा होता है chemical changes अब इसमें biological changes यह कि यह और करता है और excitation ionization में biological effective में यह भी समझ सकते हैं कि heredatory वह कर दकता है mutations कर सकता है यह इसके biological हो गया तो यह हमारे थे x-rays and its properties that's all for this video do subscribe if you like and thanks for watching